नमस्कार दोस्तों, आज हम जानने वाले हैं श्वेत प्रकाश क्या होता है। जी हाँ दोस्तों, आज हम जानने वाले हैं श्वेत प्रकाश क्या होता है, यानी दोस्तों इंग्लिश में बात करें तो वाइट लाइट क्या होता है। तो जी हाँ दोस्तों, इसको समझने से पहले दोस्तों आपको समझना होगा कि प्रिज्म क्या होता है। प्रिज्म क्या होता है, तो चलिए दोस्तों प्रिज्म को समझ ही लेते हैं। तो क्रियाकलाप के द्वारा हम समझेंगे, इसीलिए कोई भी थोड़ी सी समय लगेगी दोस्तों, इसमें टेंशन ना ही लेने का। यह है दोस्तों कांच, कांच का अपवर्तक सतह। जी हाँ दोस्तों, ये आपके सामने जो दिख रहा है यही है दोस्तों प्रिज्म। क्लियर? ये आपके सामने जो दिख रहा है यही है आपको प्रिज्म। क्लियर? तो दोस्त ये प्रिज्म क्या होता है? प्रिज्म दोस्तों कांच का एक अपवर्तक सतह होता है। ये दोस्तों अपवर्तक का मतलब क्या होता है? अपवर्तक का मतलब होता है फ्रेंड्स कि अगर हम यहाँ मान लेते हैं ये आपके सामने ये जो हैं, ये आपके सामने सूर्य है। क्लियर? ये आपके सामने सूर्य है। देखिए दोस्तों, जैसे ही सूर्य से जो किरणें अगर इस कांच से दोस्तों अगर हम पार करेंगे ना दोस्तों, तो यह रंगों में मतलब टूट टूट जाएगा। जिस रंगों में मतलब यह सूर्य का प्रकाश जो है बना होगा उस रंगों में टूट जाएगा। यानी कांच का अपवर्तक सतह है जो कि मतलब इससे अगर प्रकाश की किरणों को पार कर दिया जाए ना तो वह रंगों में तोड़ देता है। जिस रंगों में बना होता है किरणें उस रंगों में यह तोड़ देता है। तो आपको प्रिज्म समझ में आया कि प्रिज्म क्या होता है। तो प्रिज्म होता है दोस्तों कांच का एक अपवर्तक सतह जो कि त्रिभुजाकार होता है और वो रंगों को मतलब तोड़ने का कार्य करता है। जैसे ही अगर हमने किसी चीज़ का अगर प्रकाश इससे पार किए, समझे कि वह अलग-अलग रंगों में टूट जाएगा। तो कांच का आपको समझ में आया कि प्रिज्म क्या होता है। अब देख लेते हैं दोस्तों कि अब श्वेत प्रकाश क्या होता है। क्लियर दोस्तों? तो श्वेत प्रकाश को दोस्तों हम बोलते हैं सूर्य का प्रकाश। समझे दोस्तों, सूर्य के प्रकाश को ही बोलते हैं दोस्तों हम श्वेत प्रकाश। श्वेत जो होता है दोस्तों वह सूर्य के प्रकाश ही होता है। और जैसे ही दोस्तों हम प्रिज्म से पार करते हैं ना, जैसे ही हम प्रिज्म से पार करते हैं, जैसे ही हम इस जो ये जो प्रिज्म है दोस्तों इससे हम जैसे ही पार करते हैं, उसका जो रंग है ना वह सात मतलब रंगों में विभाजित हो जाता है। जैसे ही हम किरण इससे मतलब पार करते हैं तो उसका जो रंग है ना सात रंगों में विभाजित हो जाता है। समझे? वह कितने रंगों में विभाजित हो जाता है? सात रंगों में विभाजित हो जाता है। तो श्वेत प्रकाश जो है वह सात रंगों से मिलकर बना है। समझे दोस्तों? श्वेत प्रकाश को हम सूर्य के, सूर्य का हम प्रकाश बोलते हैं। तो सूर्य का जो प्रकाश है सात रंगों से मिलकर बना है।
तो उस रंगों का नाम अगर आप लिखना चाहते हैं तो वो रंगों का नाम है दोस्तों क्या क्या, पहले तो बैगनी होता है, इसके बाद नीला, और इसके बाद आसमानी, और इसके बाद दोस्तों होता है हरा, पीला, नारंगी, लाल। तो इसको याद करने के लिए एक ट्रिक होता है, तो इस ट्रिक से आप याद कर सकते हैं। इस ट्रिक देखिए इस तरह से रहता है, V I B G Y O R. इस ट्रिक से हम याद कर सकते हैं यह रंग क्या क्या हो सकता है। दोस्तों भी से हो गया क्या आपको, भी से हो गया दोस्तों बैगनी, और आई से हो गया दोस्तों नीला, और दोस्तों आसमानी के हो गया बी से, और दोस्तों हरा के हो गया जी से, और वाई से हो गया दोस्तों पीला, और ओ से हो गया नारंगी, और आर से हो गया लाल। <coughs> तो इस प्रकार से होती है। अगर आपको ये समझ में आ चुकी होगी तो ज़रूर बताइएगा। बस इतना समझ लीजिए कि श्वेत प्रकाश जो है ना, सूर्य का ही प्रकाश है, सूर्य के प्रकाश को ही बोलते हैं हम श्वेत प्रकाश। और प्रिज्म का होता है कांच का एक अपवर्तक सतह, जो कि अगर उससे अगर हम पार करें रंगों को, तो मतलब जैसे अगर उससे अगर हम पार करें प्रकाश की किरणों को, तो वह रंगों में तोड़ देता है, अलग-अलग रंगों में, जैसे जो चीज़ में वो बना है उस रंगों में वो तोड़ देता है। तो आपको क्लियर हुआ। तो चलिए दोस्तों आज के इस लेक्चर में इतना ही, फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, best of luck.